हलो यह वेलकम तो श्रीलिजिक क्लाश्ट आज का टॉपिक है हौ तो टॉपिक अधा केल्पुलेट कर्टिंग लेंथ ऑफ डामड एस्टी रख तो प्रेंट आओ देखते हैं वूप्र आपके व्या करते हैं कि अम कॉलम का साइज श्यूम कर लेते हैं साइज हम कॉलम के एजूब कर लेते हैं साइज यह कितना हम 30 by 50 cm एजूब कर लेते हैं सो कॉलम का साइज हम एजूब कर लें धेर हम क्या करेंगे हम एक प्लान ड्रॉब कर लेंगे 30 30 हो गया 30 by 50 का 30 by 50 का हम प्लान ड्रॉब कर लेंगे तो यह पॉर्शन हमारा 30 cm एज यह हम 50 cm ले ले थे 30 by 50 का प्लान ड्रॉब कर लेंगे हमारा कॉलम का पॉपविव सगर हम देखेंगे तरसर रही रहा हम क्या करते हैं इसमें हम यहां पर इस्टी रफ प्रॉबाइट कर लेंगे हमारा कॉलम का यह होगा हम क्लियर कवर करके हम एस्टी रफ ड्रॉब कर लेंगे कर लेंगे 40 अब के लिए कवर लेंगे हैं दोस्तों यह होगा यह हमारा बेंड होगा यह पूर्सन है यह हमेशा बेंड होता है यहां पर आपको गराशा यह जो है यह से सगेंड मैंच करता हूं करेंगे इसमें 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 इसके सामने करेंड कि यह हमारा जो है three three and two that means eight no more of mean मेंडर हो और भाइक है और हमें क्या करें हैंड इसमें डायमन इससे भी अपनीन होगा इसे मैं जार्ट कर दोता हूँ और यहां पी है फूप होगा ओके यह जो है हमारा यह जो साइड जो होंगे इसको मैं सी ले लेता हूँ सी यह सब सेम होंगे ओके तोस्तों यह जल्व होगा हमें क्या करना है क्यों क्या है और यह जो साइड Ul oak है सब्सकॉ क्या करना है की उसको पीज़ा से काटिंग भी काटिंग रंट वो मी Ul distant कीव होगा पेरिमीटर और स्टीर ब्रस्ट्रीटर और एकी तरह में भाड़गा नें जो कोई आसे में तरह सब्सकिंद सब्सक्राइं 2 x hook lane 2 x hook lane यह हम side to a penimeter लिले हैं 2 x hook lane 1 x 2 हो गया minus 1,2,3 3 is a number of 90 degree bend 3 x 90 degree bend 3 x 90 degree bend हो गया then again minus 1 x 2 सब्सक्राइब दोस्तों निकालते हैं तो उसका क्या होगा है पेरिमेटर का पेरिमेटर का पेरिमेटर क्या होता है सब्सक्राइब दोस्तों प्लस्तों निकाल सकते हैं नाव पस्ट अपल पेरिमेटर क्या दोस्तों अगर मालूं हो चुका है तो हम क्या गया निए perimeter of step निकाल सकते हैं So, first of all, हम C के वैड़न निकालते हैं उसके लिए C, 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 C दोस्तो इसे मैंने A लिया है A जो है, हमने क्या किया है A जो है, outer से लिया था इसको हमें क्या करूंगा Inner से लेंगे, इस space से लिया है And A जो B है इस space से B लिया है Okay, so यह हमारा क्या हो गया, A हो गया And यह portion हमारा B हो गया So, यह portion हमारा A हो गया और यह जो portion है B हो गया So, A is equal to क्या होगा A is equal to, यह हमारा 50 cm Column का जो हमें, dimension लिया था एक dimension 30 cm और यह हमारा 50 cm So, क्या करेंगे? 50 हो गया, जो हमारा dimension यह column का Minus clear cover So, clear cover कितना हो जाएगा? 40 इदर से and 40 इदर से So, 4-4 Centimeter में ले रहे, तो 4 cm हो जाएगा यह हमारा कितना जाएगा? 42 cm आ जाएगा कितना जाएगा? 42 cm Now, B B के लिए कितना है? Same B हमारा जो है, इदर 30 में से क्या करेंगे? 4 इदर, 4 इदर माइनस करेंगे So, 30-4-4 That means 21 cm So, कितना जाएगा? 30 में से क्या जाएगा, हमारा कितना जाएगा? 22 cm So, दोस्तो, हमें A और B मालू हो चुका है So, now आपको मैं बताता हूँ, किसे C कैसे निकालेंगे? दोस्तो, यह हमारा portion A है यह हमारा A by 2 हो गया बराबर और यह portion B है That means, यह हमारा क्या होगा? B by 2 हो गया So, आप देखे कैसे आपको save आ रहा है? यह हमारा A by 2 और यह हमारा B by 2 हो क्या रहे है आपको? राइट एंगल चुका रहा है तो राइट एंगल चुका रहा है तो C निकालने के लिए क्या करेंगे? That means, hypotaneous So, from Pi था गोरस की रहा है Pi था गोरस क्या हो जाता हमारा? C is equal to क्या हो जाएगा? A by 2 square and plus B by 2 का square A by 2 का square plus B by 2 का square So, A हमारा कितना है? A हमारा जो आया है वो कितना है? 42 cm and B हमारा जो आया है वो हमारा 22 cm हो गया So, 42 का करेंगे तो क्या हो जाएगा? 21 और 22 का करेंगे तो यह हमारा 11 square आ जाएगा So, जब अब इसको solve करेंगे इसका square एड़िये हमें आ जाएगा 23.70 23.70 यानि आपको C का value हो कितना आ गया? 23.70 So, दो C का value हमें आ चुका है So, now हम क्या करेंगे? formula पे जाएगे C is equal to 23.70 अब मैं इसे रॉप कर रहता हूँ So, C हमारा कितना आ गया? 23.70 cm Okay इसको हम 23 237 mm भी लिख सकते है So, दोस्तों यह हमारा कितना आ गया? 23.70 हमें क्या आ गया? C आ गया और हमारा जो है cutting length is equal to क्या था? cutting length is equal to 4C that means perimeter of square 4C plus 2 into hook length hook length and minus 390 degree bend 3 into 90 degree bend and minus 135 degree का कितना में? 2 into 135 degree bend Okay Okay बराबर So, 4 into 23.70 Sorry इसको में mm में लेना है So, 237 and plus 2 into 10 D D कितना होगे? 8 mm STD up का जो है 8 mm length 8 mm STD up 8 mm STD up So, 2 into 10 into 8 यह जो है hook length क्या होता है? hook जो length होता है दोस्तों यह होता है हमारा 75 D और 75 mm और 10 D दोनों में से जो बढ़ा होता है हो लेते हैं So, यहाँ पर 10 D लेते हैं So, minus 3 into 90 degree 90 degree bend के लिए आप क्या रचत 2 D लेते हैं So, 2 D and D कितना है यहाँ पर? D हमारा 8 है So, and 2 into 135 के लिए कितना लेते? 3 D 3 and D के जट 8 हो जाएगा 90 degree के लिए हम 45 के लिए 1 D लेते हैं 90 के लिए 2 D लेते हैं 135 के लिए 3 D लेते and 180 degree के लिए 4 D लेते plus 2 into 10 into 8 160 160 और यह हमारा किता है 3 into 2 into 8 48 minus 48 948 948 plus 160 minus 48 minus 48 10 10 12 10 12 10 10 ऑर यह हमें कितना आ गया? 1.01 1.0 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 अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक कीजिए, सब्स्राइब कीजिए and share कीजिए Thank you, have a nice day